Hello everyone, welcome to my YouTube channel. इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं जल सकती विवाग में असिस्टेंट इंजिनियर सिविल की विकेंसिस के बारे में तो इसका आपको पता है कि अक्टूबर में आपको एक्जाम देखने को मिल जाएगा जिसमें की 11 पोस्टे हैं और 2023 में हम पहुँच चुके हैं और इनकी रेकोजिशन भी 2021 जनवरी के टाइम की हिमाचा पदेश पब्लिक सर्विस कमिशन शिमला के पास पहुँच गई थी इसके बाद क्या है कि अभी रिसेंटली जो है वो कैबिडेट ने 15 पोस्टे अपरूब करी थी असिस्टेंट इजने सिविल की तो उसके बाद में बहुत सारे कमेंट आ रहे थी कि क्या वो पोस्टें जो है वो डिपार्टमेंट ने हिमाचा पदेश पब्लिक सर्विस कमिशन शिमला भेज दी है तो उसके बारे में आपको पताने वालों कि जल्दी आपको वो वेकैंसी देखने को मिल सकती है और प्रोसेस में है जो कि लास्ट दो आटीय में आप आपको बता चुका हूँ लेकिन यहां पर आप यह मान के चल सकते हैं कि आपको एविकेंसी देखने को मिल जाएगी लेकिन एक तरफ हिमाज़पदेश पॉब्लिक सर्विस कमिशन शिमला के बिजनस रूल है जो कहते हैं कि एक साल में अगर सेम डिपार्टमेंट से सेम केटेगरी की पोस्त आपके पास आती है तो आपको एक्जाम नहीं करवाना है आपको बेटिंग पैनल से ही स्लेक्ट करना है तो यहां पर यह चीज़ें जो है वो सामने आ सकती हैं बाकी अगर हिमाज़पदेश पॉब्लिक सर 2022 से उनके पास अलाइट की विकैंसी है और वहां भी आप देख सकते हैं अभी तक हमें अडविटाइजमेंट ही देखने को नहीं मिली है तो यह चीज़ें हम वहां पर बिलीब नहीं कर सकते हैं बाकी इसके रिकार्डिंग को फर्दर नेक्स्ट अपडेट आती है तो मैं जुरूर आपके साथ शेर करूंगा आई होप आपको यह वीडियो अच्छी लगी होगी इंफॉर्मेटिव लगी होगी तो वीडियो को लाइक कमेंट शेर कर सकते हो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो फर्दर न्यू अपडेट के लिए